हेलो बच्चे, स्वागत है आप सभी को V. KISHOR SIR के चैनल में। हम लोग बात कर रहे हैं फिजिकल केमिस्ट्री और ये टारगेट बैच है। देखिए, जो भी बच्चे यहाँ ऑफलाइन क्लास करेंगे, ध्यान से समझिए, जो भी बच्चे ऑफलाइन क्लास करेंगे तो ऑफलाइन में जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे उसी तरह से आपको वीडियो भी अपलोड करते रहेंगे, ताकि कोई भी बच्चे किसी कारणवश कोई क्लास छूट जाए, मिस हो जाए, तो वे जो है उस वीडियो लेक्चर से पूरा कर लेंगे। और फिर आप जो है सो कोई कन्फ्यूजन हो तो क्लास के बाद पूछ लेना है। तो चलिए, ये मेरा दूसरा लेक्चर है। इससे पहले हम Significant Figure बात किए थे, सॉरी साइंटिफिक नोटेशन बात किए थे। अब अभी बात करने जा रहे हैं Significant Figure या सिग्निफिकेंट डिजिट या सिग्निफिकेंट नंबर। तो नेम से ही जैसा कि स्पष्ट है, सिग्निफिकेंट का महत्व होता है, मतलब होता है महत्वपूर्ण, वैल्यूएबल, यानी कौन सा डिजिट जो है ये वैल्यूएबल डिजिट है, गिनती किया जा सकता है, उसी को हम लोग कहते हैं सिग्निफिकेंट। मान लीजिए आप हम लोगों के समाज में कहीं आपको भोज खाने जाते हैं, ठीक, और भोज खाने जाते हैं तो वहाँ आदमी का काउंटिंग होता है, और एक ऐसा छोटा सा बच्चा है जो नन्हा सा एक साल का हो या दो साल का, तो क्या उसको काउंटिंग किया जाता है? नौ के बराबर, यानी उसको निगलेक्ट करके चला जाता है। तो इसी तरह से हम लोग जब कोई कैलकुलेशन करते हैं तो कितने डिजिट इसमें काउंटेबल है, कितने वैल्यूएबल है, बस इसी बात को पहचानना है। तो ये अभी हम लोग कुछ रूल देखेंगे, उस रूल को याद रखना होगा। Total number of countable digit in a given number is called significant figure. धीरे से एस्केप करके नहीं देखेंगे आप लोग, एक एक बात क्लियर हो जाएगी, यानी रटने की जरूरत नहीं है। फिजिकल केमिस्ट्री हम लोगों को समझने की है, इसीलिए आप थोड़ा सा पेशेंस रखें। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे, यानी आपको लेक्चर समाप्त होते होते आपको एकदम क्लियर कट नॉलेज हो जाएगा। तो रूल फर्स्ट में कहा जा रहा है all non zero digit in a number are significant. अब यहां पे एक टर्म आया हम लोगों को जो नॉन जीरो, तो सबसे पहले कहेंगे किसे हम लोग नॉन जीरो, तो नेम से ही स्पष्ट है, नॉन मतलब नहीं, जीरो यानी जीरो नहीं।
तो जितने भी नॉन जीरो है, अब नॉन जीरो में कौन-कौन आएगा, तो वन से लेकर के नाइन तक, वन से लेकर के नाइन तक सबका सब नॉन जीरो आ जाएगा। तो जितने भी नॉन जीरो है उस सभी नॉन जीरो में जो भी डिजिट है वे सिग्निफिकेंट है, Significant Figure है, सिग्निफिकेंट डिजिट है। तो देखिए यहाँ पे वन टू थ्री ये सब का सब नॉन जीरो है, तो Significant Figure कितना कहेंगे बच्चों, थ्री। ये नहीं कह दीजिएगा यहाँ थ्री है तो थ्री, यानी एक दो तीन। फिर देखिए एक दो तीन चार, Significant Figure चार, एक दो तीन चार पाँच, Significant Figure पाँच। यानी नॉन जीरो मतलब जीरो को छोड़ करके जितने भी है वे जहां कहीं भी हो सबको Significant Figure में कंसीडर करेंगे। The zero between two non zero digit are always significant. दूसरा रूल, अब यदि जीरो नॉन जीरो के बीच में आ जाए, यदि जीरो नॉन जीरो के बीच में आ जाए तो वे Significant Figure के अंदर रहेगा। तो देखिए एक दो तीन, यानी Significant Figure कितना, तो थ्री। क्लियर है। यहाँ देखिए ये जीरो तो दो नॉन जीरो के बीच में है, तो एक दो तीन चार, यानी Significant Figure four. One two three four, significant figure four. The zero retain to the left the first non zero digit in a number are not significant. यदि किसी नॉन जीरो के लेफ्ट साइड में, फर्स्ट नॉन जीरो के लेफ्ट साइड में यदि जीरो हो तो उसका कोई सिग्निफिकेंट नहीं होगा। देखिए ये लेफ्ट साइड है और ये राइट साइड, तो लेफ्ट साइड से पहले ये जीरो है, इसका कोई सिग्निफिकेंट नहीं, कोई सिग्निफिकेंट नहीं, कोई सिग्निफिकेंट नहीं, लेकिन ये सिग्निफिकेंट होगा। क्यों? क्योंकि दो नॉन जीरो के बीच में है। तो यहाँ Significant Figure थ्री होगा, यहाँ पे कितना टू होगा और यहाँ थ्री होगा। तो तीनों रूल क्लियर हो गया। क्या क्या? पहला रूल जो जितना नॉन जीरो होगा सब सिग्निफिकेंट, दूसरा यदि जीरो नॉन जीरो के बीच में आ जाए तो सिग्निफिकेंट, तीसरा यदि फर्स्ट नॉन जीरो के लेफ्ट साइड में जीरो हो तो Significant Figure कंसीडर नहीं करेंगे। चलिए rule number four, all zero placed in right side in a decimal point In all zero placed right side of a decimal point in a number are significant. यानी डेसिमल के राइट साइड जितना भी जीरो होगा सबको कंसीडर किया जाएगा। यहाँ पे डेसिमल के साथ साथ आप कॉमा भी लगा दीजिए, क्या कॉमा, इसको भी कंसिडर, चाहे कॉमा हो या डेसिमल हो, तो राइट साइड जितना भी जीरो है सबको कंसीडर कर लिया गया है। तो यहाँ पे one two three significant figure three, यहाँ पे one two three four five, यहाँ पे वन टू थ्री फोर, तो इस तरह से चार रूल हो गया। If a counting number included object name then their significant is infinite. यदि किसी डिजिट के साथ ऑब्जेक्ट नेम है, जैसे देखिए 14 बॉल्स, तो उसका Significant Figure कितना होगा बच्चों, इनफाइनाइट। 124 बुक्स, तो इनफाइनाइट। तो पांच रूल दिमाग में सेट हो गया, रटने की कोई ज़रूरत नहीं है। फिर से मेरे साथ एक बार सुनिए ध्यान से, जितने भी नॉन जीरो होगा सब सिग्निफिकेंट, यदि जीरो नॉन जीरो के बीच में आ जाए तो सिग्निफिकेंट, यदि जीरो फर्स्ट नॉन जीरो के लेफ्ट साइड हो तो सिग्निफिकेंट नहीं होगा, यदि जीरो डेसिमल के राइट साइड हो तो सिग्निफिकेंट होगा, यदि किसी डिजिट के साथ ऑब्जेक्ट नेम हो तो उसका सिग्निफिकेंट इनफाइनाइट होगा। चलिए कुछ रूल और है, पहले इसको आप लोग नोट कीजिए, यानी इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। तो हम बात कर रहे हैं यहाँ Significant Figure पे, और आप लोगों को बहुत अच्छे से क्लियर होते जा रहा है, ये मुझे विश्वास है। यानी जो भी हम यहाँ पे बात किए ये क्लियर हो रहा है कि नहीं। यदि कोई कंफ्यूजन है तो आप थोड़ा कमेंट कीजिए, जो जहाँ कहीं भी कोई लगे कंफ्यूजन हम जो है सो फिर से आपको क्लियर कर देंगे, लेकिन क्लियर करते जाना है और साथ ही साथ एक अच्छा सा नोट बनाते जाना है। चलिए रूल नंबर सिक्स देखिए। रूल सिक्स, रूल सिक्स में कहेंगे a constant, a constant have इनफाइनाइट सिग्निफिकेंट। कोई भी कांस्टेंट है उसका सिग्निफिकेंट क्या होगा? इनफाइनाइट। जैसा कि सब लोग जानते होंगे पाई, सब बच्चे से जानते हैं पाई का वैल्यू 22/7, तो Significant Figure कितना? Infinite. H Planck's constant infinite, K H ये भी कांस्टेंट है, इसका नाम है हेनरी कांस्टेंट, तो इनफाइनाइट। क्लियर है? तो चलिए रूल नंबर आगे बढ़ते हैं। रूल चलिए seven, in scientific notation, in scientific notation before exponent of 10, यानी दैट इज 10 के पावर एन है ना, are, are consider in significant, यानी कंसीडर किया जाएगा सिग्निफिकेंट में। अब साइंटिफिक नोटेशन देख लीजिए, इससे पहले वाला जो लेक्चर है प्लेलिस्ट में V.kishor Sir Chemistry Classes करके यानी बना हुआ है सबका प्लेलिस्ट, तो 1.602 10 के पावर 23, तो Significant Figure देखिए बच्चों, तो ये जो 10 के एक्सपोनेंट से पहले जितना है सब सिग्निफिकेंट, तो 1 2 3 4, तो यहाँ 4 हो जाएगा। 6.0 10 के पावर 2 मान लिया जाए, तो ये कितना सिग्निफिकेंट 2 हो जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट एक रूल और ले लेते हैं और इसको हम लोग फिनिश्ड कर देते हैं। यानी अभी तक हम लोग कितने रूल तक चले गए? 7 रूल हम लोगों को हो गया। और आप देखें समय भी पता नहीं चला आपको और बहुत अच्छे से आप समझ गए। रूल नंबर 7 कह रहा है 8, if 0 0 express, express right side, right side of non-zero digit, non-zero digit, then, then there, there, uh, then they, then they do not consider in, Consider in significant, significant कब? इफ, इफ नो डेसिमल और कॉमा यूज, यानी ना ही डेसिमल हो और ना ही कॉमा हो, उस समय उसको कोई Significant Figure के अंदर कंसीडर नहीं करेंगे। देख लीजिए 60200, यदि आपसे हम पूछें Significant Figure तो बताइए कितना कहिएगा। तो यहाँ पे देखिए ये जीरो दो नॉन जीरो के बीच में है तो इसको तो कंसीडर करेंगे, लेकिन ये जीरो कंसीडर नहीं किया जाएगा। क्यों? क्योंकि ना ही कॉमा है और ना ही डेसिमल है, तो Significant Figure 3। फिर से एक बार देखिए 420700, बता दीजिए आप, आप लोग अपने से जो कितना Significant Figure रहा। तो क्या ये जीरो कंसीडर किया जाएगा? नहीं। क्यों? क्योंकि राइट साइड में है। तो 1 2 3 4 5 यानी Significant Figure 5। तो इस तरह से हम लोगों को Significant Figure क्लियर हो गया। अब अगले क्लास फिर हम लोग न्यू बात करेंगे, क्या राउंड ऑफ बात करेंगे, एडिशन ऑफ सब्ट्रैक्शन का बात करेंगे। इस तरह से ये टारगेट का क्लास चलते जाएगा हम लोगों को। लेकिन जो भी यहाँ तक देखते देखते आए हैं, एक ही जो आप नोट बनाते चलेंगे तो आपके लिए परफेक्ट होगा। और जो ऑफलाइन क्लास कर रहे हैं उसको छूट जाए तो वे आराम से क्लास अब कर सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। यानी हम ये ऑफलाइन में जितना पढ़ाएंगे उतना ही बात हम वीडियो भी डाल देंगे। क्लियर है बच्चों? तो थोड़ा सा यदि आप समझे हैं तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए।